Rajasthan की कांग्रेस सरकार 1.35 करोड़ महिलाओं को स्मार्टफोन बांटने जा रही है। हालांकि स्मार्टफोन की शुरुआत नवंबर माह में होनी थी, लेकिन राहुल गांधी के दौरे को देखते हुए जो है इसकी शुरुआत खुद राहुल गांधी के द्वारा की जाएगी। 18 दिसंबर को दौसा के सिकंदरा में इसकी शुरुआत की जाएगी और महिलाओं को फ़ोन वितरित किए जाएंगे। ग्रामीण क्षेत्रों की अगर बात करें, ग्रामीण क्षेत्रों में पंचायत स्तर पर ये फ़ोन वितरित किए जाएंगे। हालांकि ये फ़ोन उन्हीं महिलाओं को मिलेगा जिन्होंने चिरंजीवी में रजिस्ट्रेशन कर रखा है। शहरी क्षेत्रों की अगर बात करें, शहरी क्षेत्र में वार्ड वाइज इन फोनों को बांटा जाएगा। फ़ोन में तीन साल का इंटरनेट फ्री रहेगा। हालांकि फ़ोन में जो है कोई दूसरी सिम नहीं लगा सकेंगे, क्योंकि जो सिम है वो एक्टिव ही रहेगी। इसके साथ अगर कोई व्यक्ति, कोई महिला अगर दूसरी सिम लगाता है तो फ़ोन काम नहीं करेगा। सरकार की मंशा है कि महिलाओं को सरकार की योजनाओं के बारे में जानकारी मिल सके, किन किन योजनाओं का धरातल पर कितना असर है ये देखने को मिल सके। साथ ही साथ इस स्मार्टफोन के जरिए महिलाएं फीडबैक भी दे सकेगी कि ग्रामीण क्षेत्र में सरकार की योजना, कौन सी योजना का असर हो रहा है या नहीं, या अपने सुझाव भी इस स्मार्टफोन के जरिए दिए दिए जा सकेंगे। राहुल गांधी इसकी शुरुआत करेंगे, दौसा के सिकंदरा में इसकी शुरुआत होगी। इसके साथ साथ ही जो महिलाएं जो वितरित करने जाएगी उनको अलग से ट्रेनिंग दी गई है। अलग अलग समूह में महिलाएं ग्रामीण क्षेत्रों में, शहरी क्षेत्रों में जाकर इस जो है स्मार्टफोन को वितरित करेंगी। साथ ही साथ उन महिलाओं को जानकारी दी जाएगी कि किस तरह इस स्मार्टफोन को जो है यूज़ करना है, किस तरह सेवाएँ लेनी है, क्या क्या फीचर्स होंगे। हालांकि एक पॉइंट तीन पैंतीस करोड़ महिलाओं को वितरित किए जाएंगे। इसके लिए तीन कंपनी के साथ टाई अप जो है Rajasthan सरकार की ओर से किया गया है। बारह हजार करोड़ का बजट आवंटित किया गया है। सरकार की मंशा है कि जो ग्रामीण क्षेत्र की महिलाएं हैं वो भी स्मार्टफोन के जरिए देश दुनिया में क्या हो रहा है इसकी जानकारी ले सके, इसके साथ साथ ही अपने सुझाव दे सके। हालांकि सरकार की जो स्मार्टफोन योजना है इसका कितना असर होगा, क्या महिलाएं अपने सुझाव दे पाएंगी, क्योंकि इसके लिए अलग से ट्रेनिंग देने की जो है शुरुआत Rajasthan सरकार की ओर से कर दी गई है। कुछ महिलाओं को ट्रेनिंग दी गई है जो ग्रामीण क्षेत्रों में जाकर स्मार्टफोन के बारे में जानकारी देगी। आठ दिसंबर को इसकी शुरुआत होगी, राहुल गांधी इसकी शुरुआत करेंगे। इसमें मुख्यमंत्री ashok gehlot, इसके साथ साथ ही कांग्रेस सरकार के तमाम मंत्री मौजूद रहेंगे। योजना की शुरुआत तो कर दी जाएगी, लेकिन धरातल पर असर कितना होगा इसके लिए प्रशासनिक अधिकारियों द्वारा मॉनिटरिंग भी की जाएगी। Basant Pandey, TV nine, Jaipur.